दिली में यमुना नदी का जलस्तर खत्रे के पार पहुँच गया है वाटर लेवल 206.24 मीटर तक पहुँच गया है खत्रे का निशान 205.33 मीटर है आसपास के इलाके खाली करवाई गए है लोगों को यमुना के पास न जाने की प्रशासन लगातार अपील कर रहा है तो यमुना नदी अब खत्रे के निशान से उपर बह रही है दिली में जो खत्रे का निशान है वो 205.33 मीटर है और यमुना नदी का जो सतर है इस वक्त वो 206.24 है यानि कि खत्रे के निशान से उपर पहुँच गई है यमना नदी और इसको देखते हुए जो यमना के आसपास के इलाके हैं उनको खाली करवा लिया गया है प्रिशासन लोगों से लगातारी अपील कर रहा है कि यमना नदी के नजदीक नहीं जाएं तो दिली में यमना खत्रे के निशान से ऊपर बह रही है तो जो निचले इलाके हैं यमना नदी के आसपास के इलाके हैं उन्हें खाली करवाया गया है और आये सीधर रुख करेंगे अपने दिली समादाता विने सिंकाव विने अभी क्या जानकारी है और क्या स्थिती है यमुना का जो वाटर लेवल है वो खत्रे के निशान के ऊपर पहुँच गया है ऐसे में वो लोग जो सबसे जादा इससे प्रभावित हो सकते हैं उनके ल आजपास के लोग रहते हैं उनको वहां से लिए कहा गया है ताकि किसी तरह से जान का नुकसान ना हो और झायत दी है कि कोई यमना की किनारे न आ जाए ताकि जो यमना का लेवल अगातार बढ़ रहा है उससे लोग बच सके माना जा रहा है कि अभी ये लेवल और बढ़े जमना के नजदीक रहने वाले लोग वहां से पीछे हट जाए और लगातार जो परशासन है वो इस पूरी स्थिती पर नजर बनाए हुए है कि किसी तरह कोई नुकसान ना हो पाए किया इंतिजाम सरकार प्रशासन की तरफ से किये जा रहे है विने इसको देखते हुए देख किसी कोई उस में डूपता हुआ दिखता है या फिर किसी तरह से यमना में जाता है तो उसको रोका जाए सके तो फिलहाल इस तरह के बचाव की जो कदम है दिली सरकार के तस्थे उठाय गये हैं ठीक है आपका धर्यवाद दनेस जानकारी के लिए तो यमिना नदी खत्रे के निशान से उपर बेह रही है और बारिश के चलते साथी साथ हत्नी कुन बैरात से जो पानी छोड़ा गया है उसके चलते जो वाटर लेल है वो ऊपर चला गया है खत्रे के निशान से जिसको कहा जा रहा है कि वो यमना नदी के नजदीक न जाए